दोस्तों Hssc Group C और ग्रुप डी की भर्तियों को लेकर जो है अभी भी एक और बड़ी खबर आई है। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल Yogi Smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Yogi Smart जॉब या जॉब से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जो है दोस्तों ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों Hssc Group C और ग्रुप डी की भर्तियों को लेकर जो है दोस्तों अभी भी एक बड़ी खबर आई है। वीडियो को दोस्तों अंत तक जरूर देखना। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर जरूर करें। ये देख सकते हैं दोस्तों Hssc Group C और ग्रुप डी की भर्तियों को लेकर सरकार के द्वारा क्या तैयारियां शुरू की गई हैं। अब जो है दोस्तों एचएससी की जो भर्तियां हैं उनमें गति देने की तैयारी जो है हो चुकी है। अगले महीने जो है सुप्रीम कोर्ट में अपील करेगी हरियाणा सरकार। जो पाँच अंक का जो मामला है उसके लिए अब सरकार सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए तैयार हो चुकी है। जैसे ही कोर्ट खुलेंगे दोस्तों उसके तुरंत ही सरकार के द्वारा ये अपील दायर की जाएगी सुप्रीम कोर्ट में और भर्तियों में जो है तेज़ी लाने की बात यहाँ पर कही जा रही है। अगर सुप्रीम कोर्ट सरकार जाती है तो तेज़ी किस प्रकार से आएगी ये तो आप सभी को ही पता है। और तीन महीने का समय ऑलरेडी सरकार के पास बचा हुआ है। तीन महीने में कितनी भर्तियाँ पूरी कर पाएंगे, कितने रिजल्ट निकाल पाएंगे, कितनी ज्वाइनिंग जो है करवा पाएंगे। और अभी तक तो जाने की बात कही जा रही है, अभी तक तो गए भी नहीं है। जाएंगे उसके बाद अपील दायर करेंगे, कब उसकी सुनवाई होगी, क्या उसके ऊपर सुनवाई की जाएगी। और Hssc Group C की और जो ग्रुप डी की जो पेंडिंग जो भर्तियां हैं उनको फिर ये पूरा करेंगे, एग्जाम भी करवाएंगे, रिजल्ट भी निकालेंगे और ज्वाइनिंग भी करवाएंगे। लेकिन अब जो है हरियाणा का युवा यही मांग कर रहा है कि हमें पाँच अंक नहीं चाहिए, आप जल्दी से जल्दी इन भर्तियों को पूरा करें, क्योंकि सीएम साहब के द्वारा पचास हज़ार नई भर्तियों की भी घोषणा की हुई है। और ये भी बोला गया कि भाई जो ये सीईटी हो चुका है आपका ग्रुप सी का और ग्रुप डी का, इसी के अनुसार जो है उन भर्तियों को भी पूरा किया जाएगा। अगर सरकार सुप्रीम कोर्ट जाती है तो एक भी भर्ती आपकी पूरी होती नज़र नहीं आ रही है। युवाओं के द्वारा भी पाँच अंक को लेकर भी और सुप्रीम कोर्ट न जाने पर भी सोशल मीडिया पर भी बार बार अभियान चलाए जा रहे हैं, चाहे वो आपका सीईटी क्वालिफाई का अभियान हो, या फिर जो भर्तियाँ जो पेंडिंग में हैं उनको पूरा करने के लिए अभियान हो, या पाँच अंक का मामला जो है कोर्ट में न जाए इसके लिए अभियान हो, जो आपकी बची हुई भर्तियाँ हैं जिनके अभी तक रिजल्ट नहीं निकाले हैं उनके लिए अभियान हो। लगातार जो है युवा भी सोशल मीडिया पर अभियान कर रहे हैं। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियों को पूरा करने के लिए हरियाणा सरकार ने तैयारियां तेजी कर ली हैं। पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के द्वारा ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों पर भर्ती सामाजिक आर्थिक मापदंड के जो अंक हैं उनको अवैध करार दिया गया था। हरियाणा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट जाने की अब तैयारी कर ली है। इसके लिए सरकार ने अपने टॉप कानूनी विशेषज्ञों से जानकारी ली है और केस की पूरी तैयारी अब कर ली गई है। संभावना है कि हरियाणा सरकार अगले महीने जो है सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने वाली है, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट की जो है छुट्टियां चली हुई हैं। आठ से सुप्रीम कोर्ट फिर से लागू होगा, खुलेगा। हरियाणा सरकार ने तय किया है कि जैसे ही छुट्टियां खत्म होंगी उसके तुरंत सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने के लिए अब हरियाणा सरकार और एचएससी तैयार हो चुकी है। मुख्यमंत्री नायब सैनी के द्वारा भी जो है दोस्तों बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट जाने के पीछे सरकार का तर्क है। पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में डबल बेंच में पहले सामाजिक आर्थिक मापदंड के जो अंक हैं उनको सही ठहराया गया था, लेकिन अब डबल बेंच ने ही उसको जो है गलत ठहराया गया है। तो ऐसे में जो है दोस्तों ये बोला जा रहा है कि डबल बेंच अगर कोई फैसला लेती है तो उसको डबल बेंच ही उस फैसले को नहीं बदल सकती। उसके लिए जो है दोस्तों तीन जजों का होना ज़रूरी है, उसके बाद ही जो है उस फैसले को बदला जा सकता है। और इसमें जो खंडपीठ थी जी वो आपकी दो जजों की थी, लेकिन तीन जज की यहाँ पर बताई जा रही है कि तीन जज की अगर खंडपीठ होती है तो उस दौरान जो है डबल बेंच का जो मामला जो होता है, कोई भी निर्णय जो होता है उसको बदला जा सकता है। हरियाणा के एडवोकेट जनरल बलदेव महाराज ने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट में अपील पहली सुनवाई पर ही अंतिम आदेश का इंतजार करेंगे। यदि सुप्रीम कोर्ट में पहली सुनवाई पर हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लग जाती है तो ग्रुप सी और ग्रुप डी के जो बचे हुए पद हैं उनका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। अगर रोक नहीं लगती है तो हाईकोर्ट के फैसले के अनुसार ही ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियों को पूरा किया जाएगा। एक अगर हम माने तो दोस्तों यहाँ पर ये भी बोला जा रहा है अगर रोक लगती है तो हम रिजल्ट निकालेंगे, अगर रोक नहीं लगती है तो जो हाईकोर्ट का जो फैसला आया हुआ है हम उसके अनुसार इन भर्तियों को पूरा करेंगे। जब इनको करना है हाईकोर्ट के फैसले के अनुसार ही भर्ती को पूरा, तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए समय बर्बाद क्यों कर रहे हैं? इससे अच्छा जो है आपके जो है सीईटी का रिवाइज रिजल्ट करके हरियाणा पुलिस भर्ती के फिजिकल भी करवाए जा सकते हैं, मेंस एग्जाम का नया शेड्यूल भी जारी कर किया जा सकता है। और दूसरी ओर अगर देखा जाए तो ग्रुप डी भर्ती की सेकंड जो लिस्ट अभी पेंडिंग है उसको भी निकाला जा सकता है। टीजीटी भर्ती का फाइनल जो रिजल्ट बचा हुआ है उसको भी निकाला जा सकता है। तो इस प्रकार से कुछ ना कुछ भर्तियों को पूरा किया जा सकता है, अगर सरकार चाहे तो ये भर्तियाँ पूरी हो सकती हैं। पहले जो है पाँच अंक का मामला बताया जा रहा था कि भाई पाँच अंक का फैसला आने के तुरंत बाद ही हम जो है ग्रुप डी भर्ती की सेकंड लिस्ट को जारी करेंगे, टीजीटी भर्ती का जो फाइनल रिजल्ट जो बचा हुआ है हम उसको जारी करेंगे। लेकिन अभी तक जो है दोस्तों कोई लिस्ट एसएससी के द्वारा जारी नहीं की गई है, नहीं कोई कोरिजेंडम नोटिस जारी किया गया है किसी प्रकार का। सिर्फ और सिर्फ एक ही बात बोली जा रही है, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। अगर ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तो सारी की सारी भर्तियां आपकी अटक जाएंगी। और अटकने का मतलब यही है कि तीन महीने का समय इनके पास बचा हुआ है, उसके बाद आचार संहिता लग जाएगी। अगर फैसला आ भी जाता है तो इतनी तेज़ी से भर्तियां पूरी नहीं हो पाएंगी। फिर भी दोस्तों आप अपनी तैयारी को जो है कंटिन्यू ज़रूर रखें, चाहे आप फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं हरियाणा पुलिस भर्ती के लिए या फिर सीईटी मेंस एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, तो आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू ज़रूर रखें। और जो सीईटी क्वालिफाई की को लेकर भी जो युवा मांग उठा रहे हैं, अभी तक उसके ऊपर भी कोई जो है सरकार की ओर से स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है कि हम सीईटी को क्वालिफाई करेंगे या फिर नहीं करेंगे, या फिर हम नई जो पॉलिसी आएगी उसके अनुसार दूसरी भर्तियों को करेंगे। कोई भी ऐसा अभी तक कुछ भी सरकार की तरफ से कोई भी आश्वासन आप सभी को नहीं दिया गया है। आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर्स की जो भर्ती है वो कैंडिडेट भी जो है सीएम साहब से मिले थे, लेकिन उनका भी कोई वो नहीं है कि भाई हम रिजल्ट कब तक निकालेंगे, इनकी ज्वाइनिंग जो, जो पेंडिंग बची हुई है उनकी ज्वाइनिंग हम कब तक करवाएंगे। इस प्रकार से समय की ज़्यादा बर्बादी हो रही है और काम कम हो रहा है। युवा भी परेशान है, हर कोई परेशान है भर्तियों से, हर कोई परेशान है। जो लगे हुए हैं वो भी परेशान है कहीं हमारी नौकरी ना चली जाए, जो नहीं लगे हैं वो भी परेशान हैं। सरकार ने भर्तियों को लेकर एक माहौल ही ऐसा बना दिया कि युवा जो है वो परेशान ही परेशान है। जानकारी दोस्तों अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जो है दोस्तों ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुँच सके।